नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर स्वागत करते हैं आपके अपने kargawal misty के ऑनलाइन पोर्टल पे। RPSC कमेटी के द्वारा जो RPSC इंटरव्यूज़ के दौरान जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कैंडिडेट से, उसका डिस्कस अपने इस वीडियोस में करेंगे। ये पार्ट नंबर फाइव है और पार्ट नंबर वन टू थ्री फोर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। और ये इंटरव्यूज़ की अगर बात करें तो RPSC के द्वारा जूनियर लीगल ऑफिसर्स के इंटरव्यूज़ के रूप में यहाँ पे लिए जा रहे हैं, जो कि 11 जनवरी से शुरू किए गए थे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की डिस्कस को, बात करके बात करेंगे हाल ही में जो इंटरव्यूज़ के दौरान RPSC कमेटी के द्वारा जो कैंडिडेट से क्वेश्चन पूछे गए उसके ऊपर। पहला क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया, what is the project of Mausam. पहला क्वेश्चन ये है कि जो मौसम प्रोजेक्ट है वो किससे रिलेटेड है और ये किससे संबंधित है। तो इसके आंसर की अगर बात करें तो project Mausam is initiative of the ministry of cultures, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर्स के द्वारा ये इनिशिएटिव किया, किया गया, यानी कि इसका शुभकरण किया गया है। It promote the research on the themes related to the study of maritime route through the international scientific seminars and meetings. जो भी मैरीटाइम्स के जो वेज हैं उसके ऊपर यहाँ पे इसके ऊपर सेमिनार का होल्ड करवाया गया था। अगले क्वेश्चंस की अगर बात करें तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। Olericulture study of the olericulture जो होता है इसके दौरान किसका अध्ययन यहाँ पे किया जाता है। तो ओलेरीकल्चर्स की अगर बात करें तो इसका संबंध जो है कल्टीवेशन ऑफ वेजिटेबल्स है, यानी कि वेजिटेबल्स के बारे में इसकी स्टडी की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चंस की अगर बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, largest IT company in India. India में सबसे बड़ी IT यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी कौन सी है। तो इसके राइट आंसर की अगर बात करें तो आपके राइट आंसर इसका हो जाएगा टीसीएस, यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विस कंपनी जो है वो इंडिया के सबसे बड़ी IT यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी है, जो कि अगर बात करें तो आठ लाख करोड़ मार्केट वैल्यूज़ है, इसकी मार्केट वैल्यू भी आठ लाख से ऊपर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो which industry belongs to the child of protection. Child of protection से संबंधित कौन सी इंडस्ट्री यहाँ पे अपना ताल्लुक रखती है। तो इसके राइट ऑप्शन की अगर बात करें तो आपकी शुगर इंडस्ट्री जो है वो आपका चाइल्ड प्रोटेक्शन से संबंधित है, यानी कि गन्ना की जो खेती है या गन्ना के जो उद्योग हैं उससे संबंधित है। अगले क्वेश्चंस की अगर बात करें तो अगला क्वेश्चन RPSC कमेटी मेंबर के द्वारा ये पूछा गया है, which article belongs to the freedom of press press यानी कि स्वतंत्रता का अधिकार कौन से आर्टिकल्स में निहित है। तो इसके राइट ऑप्शन की अगर बात करें तो राइट ऑप्शन आप आपका हो जाएगा आर्टिकल नाइनटीन, यानी कि उन्नीसवें अनुच्छेद में इसमें स्वतंत्रता का अधिकार यहाँ पे दिया गया है प्रत्येक व्यक्ति को। ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेस्ड क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चंस की अगर बात करें तो RPSC कमेटी मेंबर्स ने पूछा है first governor general of Bengal, यानी कि बंगाल का पहला जनरल गवर्नर कौन था। तो इसके राइट ऑप्शंस की अगर बात करें जो कैंडिडेट के द्वारा यहाँ पे RPSC मेंबर को दिया गया है, इसमें राइट ऑप्शन की अगर बात करें रेन हस्टिंग जो है, वरेन हस्टिंग जो है वो आपके फर्स्ट इंडियन जनरल गवर्नर थे बंगाल के। अगले क्वेश्चंस की अगर बात करें तो अगला क्वेश्चन भी आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, काफ़ी बेस्ट यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं RPSC कमेटी के द्वारा, मेंबर्स मेंबर के द्वारा।
Five G hackathons recently launched, यानी हाल ही में जो फाइव जी हैकाथॉन जो है लॉन्च किया गया है उसका संबंध किससे है? तो इसके राइट ऑप्शन की अगर बात करें तो बेस्ट इस पे जो भी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस के आंसर्स हैं वो भी मैं आपको यहाँ पे डिस्कस कर देता हूँ। The department of telecommunications of the ministry of communication, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशंस के अंदर जो डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिकेशंस का आता है उसके द्वारा ये लॉन्च किया गया है। और इसके अंदर five G hackathon is associated with the government and industry stakeholder, यानी इसके अंदर गवर्नमेंट और, और इंडस्ट्री के जो स्टेक होल्डर है उससे संबंधित है। इसमें hackathon aims to convert new idea into the feasible five G product, यानी कि जो भी आइडियाज़ हैं उसको फिजिबल बनाना, यानी कि ईजी बनाना five G products solutions in countries और उनका सॉल्यूशन करना। ऑल स्टूडेंट्स स्टार्टअप, जो भी स्टूडेंट्स इसको स्टार्टअप करते हैं या फिर S M E academic institutions या registered companies in India even the N R I can be participate in this, यानी जो भी स्टूडेंट्स इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, एन आर आई इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, या फिर विभिन्न प्रकार की जो एस एम ई या फिर लार्ज स्केल जो कंपनीज है वो भी आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो हाल ही में ये चर्चा में एक क्वेश्चन रहा है, एयर लेंस माइनस कोरोना किससे संबंधित है? तो यहाँ पे एयर लेंस कोरोना की अगर बात करें तो डिसइंफेक्टेड रोबोट से ये संबंधित है। और इससे संबंधित अगर बात करें तो ये a team of Indian Institute of Technologies यानी आईआईटी जो टीम्स है उसके द्वारा यहाँ पे इसका इन्वेंशन किया गया है। यानी Stanford alumni have developed a technology name the air lens minus corona, और इस इंस्टीट्यूट के द्वारा ही इसका नाम यहाँ पे रखा गया है। It received certification from the National Accreditation Board and Testing and Calibration Laboratories N A B L के द्वारा इसको सर्टिफाइड यानी कि रजिस्टर्ड किया गया है। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो अगला क्वेश्चन आपका world largest solar tree in India recently launch. हाल ही में इंडिया में सबसे बड़ा विश्व का जो सोलर ट्रीज लॉन्च किया गया है उसका संबंध किससे? तो ये भी अपने काफ़ी करंट के क्वेश्चंस हैं जो हाल ही में न्यूज़पेपर में या फिर चर्चा में रहे हैं। तो इसके राइट ऑप्शन की अगर बात करें तो आपका सी एस आई आर यानी कि Central Mechanical Engineering Research Institute के द्वारा इसका लॉन्च किया गया है, डेवलप किया गया है, आप कह सकते हो वर्ल्ड लार्जेस्ट सोलर ट्रीज के रूप में। It it is install at the C S I R residential complex Durgapur in West Bengal, और वेस्ट बंगाल के दुर्गापुरा में इसको इंस्टॉल यानी कि स्टैब्लिश किया गया है। तो ये भी आपका जो है आपके साइंस एंड टेक्नोलॉजी से संबंधित क्वेश्चंस हैं जो कि RPSC मेंबर के द्वारा कैंडिडेट से पूछे जा रहे हैं। अगले क्वेश्चंस की अगर बात करें, which writs can be issued against the private persons also, यानी कि प्राइवेट पर्सन्स के अगेंस्ट आप कौन सी रीट अप्लाई कर सकते हो कोर्ट में। तो इसमें राइट ऑप्शन की अगर बात करें जो कैंडिडेट के द्वारा यहाँ पे दिया गया है, हैबियस कॉर्पस जो आपकी रीट है उसमें आप किसी भी प्राइवेट कैंडिडेट के अक्रॉस अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, who is a custodian of the public purse, यानी कि पब्लिक पर्स के लिए कस्टोडियन कौन से होते हैं। तो इसके राइट ऑप्शन की अगर बात करें तो Comptroller and Auditor General of India ये आपका कस्टोडियन होता है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल का कस्टडी आप उसका देख रेख करता है।
अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका physically elements of the positions is called as. Physically elements of position, देखिए ये लॉज से संबंधित यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल से संबंधित क्वेश्चंस की टर्मिनोलॉजीज है। हो सकता है आप लोग इसको अच्छी से बेहतरीन तरीके से समझ पा रहे हो मेरी तुलना में। तो इसके राइट ऑप्शन की मैं आपसे बात कर देता हूँ जो कि कैंडिडेट के द्वारा यहाँ पे दिया जाता है। कॉर्पस पोजिशंस, पोजिशंस जो है वो इससे संबंधित है। ये आपका जो है आपके लॉज से संबंधित है, आपके जो भी है आपका सब्जेक्टिव से संबंधित क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो कनिष्ठ विधि अधिकारी ही क्यों बनना चाहते हैं आप, यानी कि आपसे सिचुएशन यानी कि आपका पारिस्थितिक क्वेश्चन पूछा गया है कि आप आखिर क्यों कनिष्ठ अभियन, कनिष्ठ विधि अधिकारी ही बनना चाहते हैं, अलग फील्ड्स में आप लोग क्यों नहीं गए। तो यहाँ पे आपका जो आंसर रहने वाला है यानी कि मेरे द्वारा जो डिजाइन किया गया है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। हो सकता है आप लोग अपने बेस्ट अलग प्रकार के आंसर दे सकते हैं। तो इसमें राइट ऑप्शन की अगर बात करें तो अपनी योग्यता और रुचि को देखते हुए मुझे इस क्षेत्र में राजकीय सेवा करने का काफ़ी बेहतर मैं कर सकता हूँ इसमें। तो ये भी आप लोग इसमें आंसर दे सकते हैं। हो सकता है आप इससे बेहतरीन भी आंसर दे सकते हैं, वो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, मुझे भी आपका पता लग जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हरविलास शारदा कौन थे, यानी कि जो हरविलास शारदा जो थे राजस्थान में उनका संबंध किससे था और ये कौन थे। तो अगर इसके राइट ऑप्शन की अगर बात करें तो राजस्थान के विख्यात इतिहासकार थे और एक समाज सुधारक के रूप में भी इन्होंने काफ़ी राजस्थान में काम किया। जो कि सबसे पहले अगर बात करें तो आपका बाल विवाह को इन्होंने रोका, जो कि अजमेर से इन्होंने शुरू किया था, अजमेर के हटूटी से यहाँ से इन्होंने शुरू किया था। तो अनेक प्रकार के इन्होंने समाज के रूप, समाज में काफ़ी सुधार के रूप में इन्होंने कार्य किया था। अगले क्वेश्चन की बात करें, राजस्थान में नवाबों की नगरी के नाम से कौन से जिले को यहाँ पे जाना जाता है। तो राजस्थान में नवाबों की नगरी की अगर बात करें तो टोंक डिस्ट्रिक्ट जो है राजस्थान में, उसको यहाँ पे नवाबों की नगरी के रूप में यहाँ पे जाना जाता है। ये आपका एरिया स्पेसिफिक क्वेश्चन थे, जिस बिलोंग, जिस एरिया से कैंडिडेट बिलोंग करता है उसी से ऐसे क्वेश्चन पूछे गए। अगला और लास्ट क्वेश्चन की सीरीज का अगर बात करें तो आपका प्रथम खुला विश्वविद्यालय राजस्थान में कहाँ पे स्थित है। तो राजस्थान में पहला आपका खुला विश्वविद्यालय की अगर बात करें तो कोटा के रावतभाटा में ये स्थित है। तो ये अपने पास में थी सीरीज नंबर यानी कि पार्ट नंबर फाइव है, जो कि मैंने आपको कंप्लीट जो RPSC मेंबर के द्वारा कैंडिडेट से जो क्वेश्चन पूछे गए उसका डिस्कस किया। और ये इंटरव्यूज जूनियर लीगल ऑफिसर्स यानी कि JLO के रूप में यहाँ पे इनका आयोजन करवाया जा रहा है RPSC में। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही बेल आइकन्स को भी दबाएं और अपने फ्रेंड्स ग्रुप में इसको शेयर भी कर दीजिएगा। पार्ट नंबर सिक्स जल्दी मैं आपके सामने अपलोड कर दूंगा।
Thank you, धन्यवाद।